मुझे शौक नहीं हर किसी के लिए मीठा बनने का, क्योंकि अगर समंदर मीठा होता तो लोग कब का पी गए होते। इससे हमें यह सीख मिलती है कि हम इस जीवन में, संसार में, दुनिया में हर किसी को खुश नहीं रख सकते हैं। अगर हमें अपनी जो कहानी है उसे पूरी करनी है, मतलब हमें अपना कैरियर बनाना है, सक्सेसफुल बनना है, तो हर किसी को खुश करना मेरे बस की बात नहीं। हमसे किसी का नुकसान ना हो, बस इतना देखते चलो। इन्हीं ज्ञान की बातों के साथ आज का क्लास शुरू होता है। वीडियो नंबर 56 और वन वीडियो वन टॉपिक वाली सीरीज है। टॉपिक है चर व अचर पद, इंग्लिश में बोलते हैं variable एंड constant. है बहुत ही छोटा सा टॉपिक, तीन मिनट का टॉपिक होगा मुश्किल से। बाकी मैं आपको थोड़ा और आगे एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा इससे संबंधित कुछ चीजें। माफी चाहता हूं, काफी लंबे समय के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। बीच में त्यौहार पड़ गए, काफी भागम भाग हो गया, तबीयत भी खराब हो गई, बहुत सारी चीजें हुआ। चलिए फिर से हाजिर हैं हम। पहला सवाल है कि निम्न में कौन चर है। चर को इंग्लिश में बोलते हैं Variable. यहाँ पर जैसा कि नाम से स्पष्ट है, Variable मतलब बदलता रहता है, चेंज होता रहता है। Constant स्थिर रहता है, ठीक है। तो इसमें कौन है Variable जो चेंज होता रहे, वो है ये पी, ठीक है। इसके बारे में अभी मैं आपको विस्तार से बताऊंगा, बहुत एक्सप्लेन करके बताऊंगा। इनमें Constant कौन है, अचर पद कौन है, बहुत ही सिंपल सा आपको दिख रहा होगा। जो Constant है वो क्या है, ये गिनती है, है ना। इनके बारे में मैं आपको डीपली अगर एक्सप्लेन करूं तो आओ चलो एक नया पेज पे चलते हैं। एट एक्स क्या है, चर पद है या अचर पद है? इसमें एक और भी होना चाहिए, नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। तो आप कह सकते हो ये क्या है, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि ये चर अचर दोनों का मिश्रण है, दोनों मिला हुआ है। समझ रहे हो कि नहीं? जैसे दूध में आधा लीटर दूध में एक लीटर पानी मिला दो, फिर कह दो ये दूध है कि पानी है, तो क्या है वो? वो ना तो दूध है ना तो पानी है, वो दूध और पानी का मिक्सचर है। बात समझ रहे हो ना? हम्म, एक लड़का है एक लड़की है, तो आप कह सकते हो ये गर्ल है वो गर्ल बॉय है, वो गर्ल है वो बॉय है। लेकिन ये क्या है, ट्रांसजेंडर है, जो ऐसे ऐसे बजाने वाले देखो, तो वो क्या है, दोनों का मिक्सर है, लोग कहते हैं मिक्सचर। फिलहाल अपनी अपनी बातें अपनी अपनी जगह। चलिए अब पहले हम इनको एक्सप्लेन करते हैं कि ये चर और अचर है क्या, है ना। चलो भाई मिक्सचर समझ गए। मिक्सचर समझने के बाद आगे देखो, हम्म, जितने भी ये आपने पढ़ा होगा A B C D E F G, है ना, ये डॉट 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 जेड तक, ये सभी क्या है, इनके मान कभी भी स्थिर नहीं होते हैं। ये है चर या इनको बोलते हैं Variable. क्या बोलते हैं, Variable. Variable मतलब इनके मान जो है वो वेरी करते हैं, मीन्स चेंज होते रहते हैं। जैसे आप कोई समीकरण हल करोगे, उसमें अगर आपने अगले का मान कुछ अगला रखा तो अगला चेंज हो जाएगा। सिचुएशन और जरूरत के अनुसार क्या होते हैं, ये बदल जाते हैं भाई, मौका पाके ना मतलब ही यार बन जाते हैं। जैसे देखो यहाँ पर अगर एक्स स्क्वायर प्लस वाई है ना और बराबर का नौ है, यहाँ पर अगर यक्स की वैल्यू मैं ज़ीरो रखूँ, एक्स की वैल्यू अगर मैं ज़ीरो रखूँ तो वाई की वैल्यू नाइन आ जाएगी। क्या आएगा? वाई का मान नाइन आएगा। समझना यहाँ पर, वाई का मान क्या है? नाइन। बट ये वाई बदलता रहता है, सिचुएशन के अकॉर्डिंग इधर से उधर ये क्या होता है? टस का मस होता रहता है। जैसे इसी सवाल में आगे बढ़ूं अगर मैं, x square plus y equal nine, इसमें यक्स का वैल्यू मैंने तीन रख दिया। अब देखना, अब देखना क्या हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, धन ये वाई बराबर नाइन और वाई बराबर आएगा ज़ीरो। इतने में ही इतने बड़े का अंतर, वाई वही है, इसकी शकल थोड़ा सा लाल पीली हो गई, अलग बात है, बाकी इक्वेशन वही था। यहाँ पर वाई की वैल्यू नाइन आई, यहाँ पर क्या है? ज़ीरो आया। अगर एक्स का वैल्यू हम वन पुट करें तो क्या आएगा? आठ आएगा वाई का मान। मतलब इसके मान क्या है? चेंज हो रहे हैं। बट नाइन कहीं बदला नहीं, मर जाएँगे हम लेकिन बदलेंगे नहीं। कहते हैं ना, रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर बचन न जाई। तो ये जो Constant है ना, ये बिल्कुल उसी रीति पे चलते हैं। इनकी जान से ज़्यादा इनकी ज़ुबान की कीमत होती है। वैसे ऐसे इंसान अब मिलते नहीं फिलहाल। ये टॉपिक मैथ वाला है तो मैथ में चलो, ज़्यादा रियलिटी में मत जाओ। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि जो Constant है ये चेंज नहीं होते हैं, ये वही रहते हैं हर जगह हर सिचुएशन में, कुछ भी हो। आप इनके मान में कितना भी तोड़ फोड़ करो, कुछ भी रखो, नाइन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो वैसा का वैसा खड़ा रहेगा। लेकिन अगर आपने वाई का मान कुछ और रखा तो एक्स बदल जाएगा, पट से बदल जाएगा। एक्स का मान आपने कुछ और रखा, वाई का मान पट से बदल जाएगा। ये क्या है? इसके मान चेंज होते रहते हैं, ठीक है। तो ए से लेकर के जेड तक के जितने भी लेटर हैं वो सभी क्या हैं? Variable हैं, जिन्हें इंग्लिश में Variable और हिंदी में चर पद बोलते हैं। ए से लेकर के जेड तक कुछ भी कहीं भी, ठीक है। Constant क्या होते हैं भाई साहब? Constant आपके अचर जो होते हैं ये अनलिमिटेड होते हैं, अनंत तक होते हैं, इनकी कोई लिमिट नहीं होती है, ठीक है। जहाँ से भी आप गिनना चाहो वहाँ से गिन लो आप। ये क्या होते हैं? अनंत होते हैं, ठीक है। आप इन्हें ऐसे भी कह सकते हो वन से लेकर के कहाँ तक, अनंत तक क्या होते हैं? Constant होते हैं। और इन्हें एक चीज़ ये भी कह सकते हो, वैसे ये ज़्यादा सही रहेगा, माइनस अनंत से प्लस अनंत तक, क्योंकि जो निगेटिव होते हैं वो भी तो Constant होते हैं ना। जैसे मान लीजिए कहीं माइनस का पाँच एक्स है धन वाई है, तो ये माइनस का पाँच कभी बदलेगा थोड़ी कि एक्स का मान कुछ और रखोगे वाई का मान कुछ और रखोगे तो माइनस पाँच प्लस नौ हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा ना। तो ये भैया बात समझते चलो कि चाहे माइनस हो या प्लस हो, वो क्या है? Constant ही है। इसका अगला वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा और भी चीज़ें, काफ़ी चीज़ें बची हुई हैं। थोड़ा सा और बता दूँ, गुणांक क्या होता है। जैसे कह रहा है इसमें वाई स्क्वायर का गुणांक क्या है, तो आप जिसमें से पूछा है उनको पकड़ो जल्दी से। ये है आठ यक्स वाई स्क्वायर ना, कह रहा वाई स्क्वायर का गुणांक बताओ। इनको एक एक को अलग अलग तोड़ो, आठ गुणे यक्स गुणे वाई स्क्वायर। अब वाई स्क्वायर को छोड़ के जो बचा बाकी सब ले लो, जो बचा बाकी सब ले लो, क्या है आठ एक्स, तो क्या है फाइनल में आठ एक्स, यानी जो वाई स्क्वायर का गुणांक था वो क्या है आठ एक्स है। इसका सही जवाब ये है। इसको छोड़ करके बाकी जो बचा वो सभी क्या है इसके गुणांक है, समझ रहे हो? जैसे मान लीजिए किसी के तीन भाई हैं, रमेश, पंकज, मोहन। अब कहें कि मोहन कितने भाई हैं? भाई साहब मोहन तो टोटल तीन भाई हैं, लेकिन मोहन को छोड़ के कितने भाई हैं? तो दो भाई हैं। मोहन को छोड़ दो, बाकी को गिन लो। समझ रहे हो कि नहीं? तो वैसे इनके कहा जाए कितने भाई हैं, तो भाई साहब इनको छोड़ दो, अगले को गिन लो, है ना? समझ गए कि नहीं? हाँ, यहाँ पर अगर माइनस या प्लस में है तब भी आपकी बातें वही चीजें लागू होंगी। यक्स स्क्वायर का गुणांक पूछ रहा है, इसमें यक्स स्क्वायर को छोड़ के बाकी सबको ले लपेट लो। माइनस एक बटा पाँच रहेगा, माइनस इसमें है तो ठीक है, वाई और जेड ये सही है। तो समझ में आया सभी को? किसी को कोई डाउट है, कोई आपत्ति है तो मुझे बता दीजिए। और हाँ, ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो कमेंट में जरूर बताना मुझे, कितना बजे देख रहे हो ये भी बताना, अपना जिला और राज्य का नाम लिखना है, ठीक है। जैसे आपकी क्लास प्रयागराज उत्तर प्रदेश से होती है, अभी 2025 में महाकुंभ होने वाला है, आप लोग आइएगा, मुलाकात होगी जरूर, है ना। तो कमेंट में बताना, अच्छा लगता है, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो के लिए इंतजार करिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा नेक्स्ट वीडियो का, और इसका पूरा प्लेलिस्ट यूट्यूब पर टोटल फ्री में दूँगा। और बाकी आप कमेंट में देखो, वहाँ भी नंबर, वो इसका प्लेलिस्ट का लिंक पिन किया गया होगा, नहीं मिलता है नीचे देखिए नंबर चल रहा है, नंबर पर संपर्क करिए, हम आपकी हेल्प करेंगे। धन्यवाद।